अरबी के पत्तों के बड़े हो या पकौड़े हो, बनाने का ये तरीका देकर आप सारे पुराने तरीके भूलने वाले हो। इसको मैंने बिना डीप फ्राई किए हुए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कुरकुरा बना के दिखाया है। आज के बाद हर कोई बहुत ही टेस्टी तरीके से अरबी के पत्ते के पकौड़े बना पाएगा, ना ही गले में कोई खराश होगी और बहुत ही कुरकुरा, बहुत ही ज़बरदस्त। तो चलिए बनाते हैं बारिश के मौसम में बहुत ही टेस्टी वाले बड़े। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब सबसे पहले ना आपको ऐसे छोटे वाले पत्ते लेने हैं अरबी के। तो मुझे जो पत्ते मिल गए थे मैंने वो ले लिया। थोड़े से बड़े पत्ते मिले मुझे, थोड़े से छोटे मिले। तो अब देखिए ना, ये डार्क वाले पत्ते हैं ना, बहुत डार्क है ना बहुत लाइट है। तो मुझे कम से कम आठ से नौ पत्ते मिल गए थे, जिसको मैंने क्या किया है, अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश बढ़िया से कर लीजिएगा। वॉश करने के बाद क्या करना है, हमें इसको अच्छे से थोड़ा सा ऐसे पैर ड्राई कर लेना है। मैंने कर लिया था। अब क्या है ना कि कई लोग क्या इसमें बेसन लपेट लपेट के लगाते हैं, उस तरीके का तरीका आप छोड़ दीजिए कि सिंपल तरीका अपनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरीके से सारे पत्तों को मोड़ लेना है। आप देख रहे हैं जैसे मैंने मोड़ा है। अब क्या आप छोटे पत्ते लोगे ना, उसके पीछे का जो डंठल होता है ना, वो काटना पड़ेगा आपको, इसलिए छोटे पत्तों में आपको काटना नहीं पड़ेगा। और खुजली जो गले में होती है उसी से होती है, जो पीछे के डंठल होते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। इस तरीके से लच्छेदार पूरे पत्तों को हम काट लेंगे। अरबी के पत्तों के इस तरीके से पकौड़े बनाइए, बड़े बनाइए, जिनको आसानी होती है ना कि बेसन ऊपर से लगाते जा रहे हैं पत्तों के ऊपर पत्ते, उससे आसान तरीका है। और इस तरीके से ये देखिए मैंने आठ से नौ पत्तों को इस तरीके से बारीक बारीक चॉप कर लिया है, ना ज़्यादा छोटा ना ज़्यादा बड़ा। अब आपको क्या करना है, जो गले में खराश होती है ना, गले में खुजली होने लगती है अरबी के पत्तों से, तो इसमें आपको हमेशा आधा यहाँ पर नींबू डाल देना है। तो मैंने नौ पत्तों के हिसाब से आधा नींबू डाल दिया है। अब जितना ज़्यादा या कम बनाएं डाल सकते हैं। अब उसमें क्या करना है, हमको नमक डाल देना है। तो नमक से क्या होगा, थोड़े से पत्ते भी सॉफ्ट हो जाएंगे और गले में जो खुजली होती है, नींबू और नमक मिल के सारी खुजली ख़त्म कर देगा। बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। एक बार आप ट्राई करके देखिए। इसको अच्छे से मिला देंगे और साइड में रख देते हैं। तब तक ये बढ़िया सा बैटर रेडी करते हैं पकौड़े के लिए या बड़े के लिए, आप जो भी बोलिए। अब क्या करना है, यहाँ एक कटोरी मैंने बेसन ले लिया है। इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, आधा चम्मच, इसको अच्छे से मिला देंगे, कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। अब आपका इसका जो बैटर होता है ना, उसका बैटर आपको बिल्कुल गाढ़ा बनाना है, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। तो ग्रेजुअली वाटर ऐड करते जाएंगे और इसका एक सेमी थिक कंसिस्टेंसी का बैटर बनाएंगे। बहुत पतला बनाएंगे ना तो बहुत अच्छे बड़े नहीं बन के तैयार होते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। आप इसको थिक रखिए बैटर को, तो ये बहुत अच्छा बनेगा। तो पहले थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसका एक थिक स्मूथ बैटर इस तरीके से बना लिया है। क्योंकि जब आप अरबी के पत्ते डालोगे ना तो ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाएगा, इसलिए मैंने बोला थिक बनाइए। उसके बाद गार्लिक और चिली का पेस्ट डाला है एक चम्मच, छः सात गार्लिक ली थी, ये दो ग्रीन चिली ली थी।
चॉप्ड Coriander Leaves डालिए, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। उसके बाद थोड़ा सा pinch of red chilli powder, कम या ज़्यादा मसाले आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला लिया है। ये सारी चीज़ें इस पत्ते के पकौड़े में बहुत ही अच्छी लगती है। थोड़ा सा पिंच ऑफ हींग डाल दीजिए और बस आपको क्या करना है, ये जो अरबी के पत्ते हैं ना, देखिए पहले से कितने सॉफ्ट हो गए हैं। हार्डली दो से तीन मिनट हुआ था जब तक बैटर तैयार कर रहे थे और ये पत्ते अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अभी जैसे अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं तो बस इसमें मिला देंगे। मिलाने के बाद इसमें White Seasme Seeds यानी वाइट तिल डाल देंगे। तिल से ना बहुत ही क्रंची फ्लेवर आएगा इसमें। ये डालकर बस सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब जैसे ही मिक्स करोगे आप देखोगे ये थोड़ा सा लिक्विड हो जाएगा, क्योंकि पत्तों में नमक भी था, नमक से थोड़ा सा वाटर रिलीज होगा तो ये थोड़ा सा लिक्विड हो जाएगा। और आपको लग रहा है बहुत गाढ़ा हो गया तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, पर कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, कंसिस्टेंसी आपको ऐसी गाढ़ी सी रखनी है। तो चलिए अब इसको स्टीम करने का प्रोसेस देखते हैं। अब आपको पकौड़े बनाना तो पकौड़े ही बना सकते हैं, उसके लिए बैटर थोड़ा ठीक रखिएगा। बट मैं जो तरीका बता रही हूँ, ऐसी कटोरी ले लीजिए या फिर ग्लास ले लीजिए, आपके पास जो भी हो। मैं तो इसको बढ़िया सा कटोरियों में थोड़ा बड़े साइज़ में बना रही हूँ। छोटी बड़ी कटोरी गिलास आपको जिसमें बनाना वैसे बना लीजिए। अच्छे से ग्रीस करना है और इस तरीके से तिल को चारों तरफ से फैला देना है। वो देखने में भी बहुत सुंदर लगेगा और खाने में तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। मैंने इस तरीके से तिल को फैला लिया है। अभी जो बैटर है ना, तो बैटर में हमको आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा रखना है बस, क्योंकि जब ये स्टीम होगा ना तो ये ऊपर से फूल जाता है। तो थोड़ा सा स्पेस आप दीजिएगा ताकि ये आ, क्या हो कि अच्छे से पक सके। तो मैंने आधे से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब थ्री फोर्थ बोल से थोड़ा सा कम मैंने क्या किया है, बैटर को फिल कर दिया, आप आधा ही समझो। और मेरे पास इतना ही बैटर था, दो कटोरियों में आधा आधा कटोरी मैंने बैटर बहुत अच्छे से इस तरीके से आपको डाल देना है पूरा, और थोड़ा थोड़ा सा स्पेस आपको छोड़ देना है। तो अभी ये देखिए बढ़िया सा हो गया है, थोड़ा सा टैप कर देंगे जैसे अच्छे से सेट हो जाए। अब क्या करना है, इसको स्टीम करना है। तो मैंने पहले से एक गिलास पानी लिया था, इसको गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे ही गर्म हो जाएगा, अब स्टीमर ले लीजिए, पैन ले लीजिए। मैं तो इस तरीके से पैन में बना लेती हूँ। उसके बाद इसको स्टीमर में रख देना है और इसको ढक देना है। ढक कर हमें इसको मीडियम फ्लेम में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक पकने देना है अच्छे से स्टीम में। चलिए इसको पकने देते हैं। और ये देख सकते हो आप, सोलह सत्रह मिनट हुए थे और मैंने इसको हटाया है। बहुत ही अच्छे से स्पॉन्जी हो गया है। ऊपर से देख सकते हैं ना, क्रैक्स आ गए हैं कि बहुत अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो बस हमें क्या करना है, इसको निकाल लेना है पहले बाहर अच्छे से। निकालने के बाद इसको पूरी तरीके से पहले ठंडा करेंगे तभी डीमोल्ड करेंगे, नहीं तो ये क्या होगा, टूट जाएगा।
और अभी बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब जैसे देखोगे जब ठंडा होता है ना, साइड से अपने आप ही ये छोड़ने लग जाता है। तो हाथों से हल्का सा प्रेस करेंगे और इसको डिमोल्ड करेंगे। और चलिए इसको डिमोल्ड करके दिखाती हूँ। बड़ी आसानी से हल्का सा प्रेस करोगे ना, अच्छे से डिमोल्ड हो जाता है। ये देखिए, कोई भी परेशानी नहीं आने वाली है, चाहे आप ग्लास में बनाइए, कटोरी में बनाइए, प्लेट में बनाइए, जो छोटी साइज़ के प्लेट्स आती हैं, थोड़ा सा डीप प्लेट हो, इस तरीके से बना सकते हैं। और बस अब हमें क्या करना है, इनकी कटिंग करनी है। तो कटिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसे भी करना हो। मैं तो इसको बड़े का ही शेप दे रही हूँ, थोड़ा सा पतला रहेगा, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, थोड़ा मोटा ही मैंने रखा है। खाने में बहुत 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 क्रंची लगते हैं। बहुत मोटा नहीं करिएगा कि अच्छा ना लगे। इस तरीके से मैं हाथों में रख के काट लेती हूँ, बड़ी आसानी से ये बहुत अच्छे से कट जाता है। आप जैसे कट कर पा रहे हो ना उस तरीके से कट कर लो, आपको जैसा भी पसंद हो। इसको आप स्क्वायर शेप में कट कर सकते हो, छोटे छोटे पीसेस में, जैसे भी आपको कट करना है। बड़े मैं इस तरीके से इसको बड़ों की शेप में कट कर रही हूँ। और ये देखिए, इस तरीके से आपको सारे जो है काट करके रख लेना। मैं आपको दिखाती हूँ, बड़ी आसानी से कट जाता है, बहुत ही ग्लाइडली स्मूथ होता है। अब सबसे अच्छी बात क्या है ना कि जिनको बिल्कुल भी ऑयल खाना पसंद नहीं है वो क्या कर सकते हैं, इनको ऐसे भी खा सकते हैं। अब मैंने इसको थोड़ा सा इवन बनाने के लिए ना ऊपर से जो ऊपर का लेयर था ना वो हल्का सा हटा दिया है। उसको आप खा भी सकते हो या हटा सकते हो। बहुत अच्छे से ये बहुत बढ़िया सा दिखने लगेगा जब इस तरीके से मैं इसको कट कर दूँगी। ये देखिए, मैंने सारी बड़ों को ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला रखा है, इस तरीके से कट कर लिया है। अब जिनको बिल्कुल भी ऑयल नहीं खाना है वो इस तरीके से आराम से टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त लगता है, इसकी गारंटी मैं लेती हूँ। एक बार खाकर देखो चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ। लेकिन मैं इसको आज फ्राई करके दिखाने वाली हूँ। जनरली लोग फ्राई करके खाते हैं, बट बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही क्रंची बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ऑयल आप देख सकते हैं, कम से कम तीन चार टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है बस, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। और बस तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तो इस तरीके से बड़ों को रखना है। मेरे पास टोटल छः पीस बड़े हैं, तो पहले मैं चार पीस बड़ों को अच्छे से क्या करूँगी, शैलो फ्राई करूँगी। बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक आपको इनको शैलो फ्राई करना है, थोड़ा सा टाइम देकर। तो मैंने फ्लेम ना मीडियम और हाई के बीच में रखा है, आप बीच में लो भी कर सकते हो। इस तरीके से आप फ्लिप करोगे उसको बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक हमें फ्राई कर लेना है। बहुत ही ज़बरदस्त लग, जस्ट लगता है, थोड़ा टाइम लेगा लेकिन बढ़िया सा क्रंची हो जाएगा। और अभी आप देख सकते हो, पहले मैंने लो से मीडियम रखा था, उसके बाद मैंने मीडियम से हाई कर दिया था थोड़ी देर के लिए। और इसका कलर देखिए क्या ज़बरदस्त दिख रहा है, बिल्कुल गोल्डन कलर आ चुका है। इसको इस लेवल तक ही बढ़िया सा धीरे धीरे पकने दीजिएगा। और ये देखिए शैलो फ्राई किया हुआ ये अरबी के पत्तों का बड़ा बहुत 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 क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। बड़ा ही आसान तरीका है, कोई भी इसको बना सकता है। तो पत्तों वाला झंझट ही करता मैं बस अरबी के पत्तों को छोटा छोटा कट करो और सारा प्रोसेस करके पकौड़े छोटे छोटे बनाने हैं तो बैटर बना के बस पकौड़े बना लो, या इस तरीके से स्टीम करके बनाना तो स्टीम बना लो। और बस इसको इस तरीके से हल्का शैलो फ्राई कर लिया, टोमेटो केचप रखा और बस गर्मा गर्म अरबी के पत्तों के बड़े आप इंजॉय कर सकते हैं। गर्मा गर्म चाय के साथ खा सकते हैं, बहुत पसंद आएंगे। मैं आपको अभी ये तोड़ के दिखाने वाली हूँ, बहुत ही क्रंची। आप ऐसे तोड़ोगे ना जैसे बिस्किट टूटता है ना, बिल्कुल उस तरीके से ये टूटता है। अगर आप इनको शैलो फ्राई करोगे थोड़ा सा टाइम लेके, ये देखो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी। तो आप इसको ट्राई करें और प्लीज़ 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 कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस तरीके का तरीका कैसा लगा अरबी के पत्तों का वड़ा बनाने का। और पसंद आए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए।